हमारे देश में बहुत सारे खिलाडी ऐसे हैं जो इस वक्त ओलम्पिक गए हैं और वहाँ पर मेडल जीत कर भारत देश का नाम रोशन कर रहे हैं भारत देश का मान समान सब कुछ बढ़ाने का काम करें लेकिन राज कुंद्रा की एक ऐसी योजना मीडिया के सामने आई है चै कुंद्रा भारत में 360 डिग्री का असलील कॉंटेंट बनाने की तयारी करें यानि कि वर्च्वल रियालिटी का बहुत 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 तरीके से मज़ा देने की बाते कर रहे हैं और ऐसा करके वह भारत का नाम दुनिया के नजरों में बहुत उचा उठाना चाते थे इतिया इंडिया में महगा मिलता है हर किसी के पास नहीं हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता इसलिए यह जो असलील कॉंटेंट बनाया जाने वाला था 360 डिग्री का यह कुछ लोगों के लिए बनाया जाना था ट्रायल बेसिस के उपर जब इसकी पॉप्लेटी बढ़ती तो गरीबों इनसान इस योजना का असलील फिल्मों का मजा ले सके और उसकी जिन्दगी में सब कुछ भाईया बड़े एकदम रोमांचक दौर से गुजरे हो ऐसी योजना बनाई जारी इस यह शाकूर का यह कहना है कि अगर यह योजना इंडिया में काम्याब हो गई तो राज कुंद है कि ऐसी चीज भारत में पहले नहीं हुई है आपका नाम इत्यास के सुनरे पन्यों में दर्ज हो जाएगा यह भी बताया कि नेटफ्लिक्स और अमेजन जैसे बड़े बड़े लोग 360 डिग्री में अभी वीडियो शूट नहीं कर रहे हैं और राज कुंद्रा यह कर दें और सामने ही मज़ा लोगे मतलब यह होगा कि ड्राइविंग सीट पर बैठ कर जो गाड़ी चलाने का मज़ा आता है वो मज़ा देने की पूरी तैयारी चल रही है बताओ मोदी जी यह कह रहे हैं कि डिजिटल इंडिया में टेक्नोलोजी को बढ़ावा देना है इंडिया क को बहुत उचाईयों तक ले जाना है मेकिन इंडिया की बात करें लेकिन राज कुंद्रा का जो मेकिन इंडिया वाला प्लान है यह तो कुछ अलगी है यह तो डिजिटल वर्ड की दुनिया में असलीलता को बहुत उचाईयों पर ले जाना चाह रहे थे गरीब को दो वक् पूलकुल नहीं, बहुती गरम महसूस होगा, उन्हें सीधे सिधे स्वर्ग लोग की प्रापती हो जाएगी, मेरा यह माना है कि राज कुंदरा और उसके जैसे ऐसे तमाम लोगों पर इतने डंडे बरसाओ, इतने डंडे बरसाओ, कि जितना होली में रंग नहीं बरसता, बर प्रवाद करने की योजना बना रहा है वो भी 360 डिग्री वर्चुल तरीके से ऐसे लोग सही मायने में महिलाओं के उपर बढ़ते अपराद को लेकर जो रेब जैसी घटना है भारत में हो रही है हर एक मिनट में एक औरत के साथ रेब जैसी घटना हमारे देश में हो रही है यह बहुत ही सूचने वाला फिशय है बहुत गंबीलतार से सोचा जाना चीए लेकिन हमारे देश की पुलीस और हमारे देश के सरकार इसको कितनी गंबीलतार से लेते हैं यह आने वाले समय में पता चलते है हलाकि राज कुंद्रा जैसे लोगों को छोड़ा नहीं जाना च उना चीए